क्या आपने कभी सोचा है कि भूतकाल की घटनाओं ने आज की दुनिया को हम किस परकार से जानते हैं? उसे किस परकार आकार दिया है? चाहे वह एक अद्वितिय नेता का जन्म हो, एक अमर संगीतिक महाकावी का प्रीमियर हो, या एक महत्वपूर्ण युद्ध का प्रभाव, प्रत्यक घटना हमारी दुनिया को आकार देने अपनी भूमिका निभाती है. हमारी यात्रा की शुरुआत सन 18109 में होती है, जब विश्विति हास में एक महत्वपूर्ण खटना हुई, ये वाव वर्ष था जब सन्युक्तराजी अमेरिका ने एक नए नागरिक का स्वागत किया, एक बच्चे का जो बड़ा होकर कोई और नहीं, बलकि अबराहम लि वर्षविन द्वारा एक वानिजिक संगीत का कंपोजिशन था, ये अमर कलाकृती अमेरिकी संगीत के सबसे पहचाने जाने वाले ठुकडे के रूप में बनने जा रही थी, 1999 में वैश्विक मंच पर एक और महत्वपूर्ण घटना घटी, पूर्व राष्ट्रपती बिल क्लिंटिन को उनकी महाभियोग याचिका में बरी कर दिया गया था, जो अमेरिकी राजनीतिक इतिहास का एक उलेखनी अक्षन था, अब आये हम अपना ध्यान भारत की ओर मो इतिहास किया था, ये संस्थान भारत में विमानन शिक्षा के विकाज में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला था, 20-19 की ओर तेजी से आगे बढ़ते हुए, हम भारत के इतिहास के एक अधिक संगर्ष में अधियाए से भेंट करते हैं, पुल्वामा हमला हुआ, ज पनीश्वरनात रेनु ने अपना उपन्यास मैला अंचल प्रकाशित किया, जो हिंदी साहिट्य में एक मील का पत्थर बनेगा। उसी वर्ष, 1984, ने एक और महत्वपूर्ण खटना देखी, जब इंदिरा गांधी ने राजीव गांधी राष्ट्रिय विमानन विश्वव ने महसूस किया, जिसने राजी के इतिहास में एक और महत्वपूर्ण अधियाय को चिनहित किया, तो जब हम इन इतिहास की घटनाओं पर पीछे मुड़ते हैं, तो हम देखते हैं कि अतीत की घटनाएं न केवल दुनिया को ही नहीं, बलकि व्यक्तिगत राष्ट्रों और उनके राजियों को कैसे आकार दे रही है, महाननेता के जन्म से लेकर संगीतिक महाकावी की प्रीमियर तक, एक शैक्षनिक संस्थान की स्थापना से लेकर युद्ध के प्रभाव तक, हर घटना हमारे इतिहास और अंतता हमारे भविश्य को आकार देने में अपनी भूमि का निभाती है